हेलो बच्चों, मैं आप लोग को पाठ तीन, सोने की फ़सल का अभ्यास कार्य बताऊँगी, जिसको आप ध्यान से सुनिए। आप लोग को ये कहानी पढ़ा चुकी हूँ, इसका शब्दार्थ भी बता चुकी हूँ और प्रश्नों के उत्तर भी बता चुकी हूँ। आज मैं आप लोग को मौखिक उत्तर, एक शब्द लिखिए, मेल कीजिए, समझिए एवं लिखिए, अलग कीजिए, बताऊँगी। तो इसको ध्यान से सुनिए। क्वेश्चन नंबर का मौखिक प्रश्न या मौखिक उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर वन, राजा जनक की राजधानी कहाँ थी? राजा जनक की राजधानी कहाँ थी? जनकपुर। कहाँ थी? जनकपुर। क्वेश्चन नंबर टू, न्यायालय में फैसला कौन सुनाता है? न्यायालय में फैसला कौन सुनाता है? जज। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में सबसे अधिक सोना कहाँ पाया जाता है? भारत में सबसे अधिक सोना कहाँ पाया जाता है? कोलार में, कर्नाटका में, या फिर सॉरी कर्नाटक में, कोलार में, कर्नाटक में आदि। क्वेश्चन नंबर फोर, नारियल की खेती किस प्रदेश में होती है? नारियल की खेती किस प्रदेश में होती है? केरल में, कर्नाटका में, केरल में, कर्नाटका में आदि। खा, एक शब्द लिखिए। कुछ सेंटेंस दिए हैं जिसके लिए एक शब्द निर्धारित किया गया है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। क्वेश्चन नंबर वन, प्रजा का पालन करने वाला, प्रजा पालक। प्रजा का पालन करने वाला, प्रजा पालक। क्वेश्चन नंबर टू, न्याय पसंद, न्याय पसंद, न्याय प्रिय। न्याय पसंद को क्या बोलते हैं? न्याय प्रिय। क्वेश्चन नंबर थ्री, चोरी करने वाला चोर, चोरी करने वाला चोर। क्वेश्चन नंबर फोर, रक्षा करने वाला रक्षक, रक्षा करने वाला रक्षक। ना, क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसका विवाह न हुआ हो अविवाहित, जिसका विवाह ना हुआ हो अविवाहित। क्वेश्चन नंबर गा, मेल कीजिए। राजा चंद्रकेतु, रानी शीलमती, नगर सेठ हीरामल, बुद्धिमान चोर रामदत्त, सोने की फ़सल। ठीक है, राजा चंद्रकेतु, रानी शीलमती, नगर सेठ हीरामल, बुद्धिमान चोर रामदत्त, सोने की फ़सल। ना, क्वेश्चन नंबर घा, समझिए और लिखिए। नंबर वन, दर्शन, दार्शनिक। दर्शन का दार्शनिक। उसी तरीके से विज्ञान का वैज्ञानिक, विज्ञान का वैज्ञानिक, उद्योग का औद्योगिक, उद्योग का औद्योगिक। फोर, अर्थ का आर्थिक, अर्थ का आर्थिक, इतिहास का ऐतिहासिक, इतिहास का ऐतिहासिक।
क्वेश्चन नंबर अंगा अलग कीजिए, अंगा अलग कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन, संभ्रांत सम प्लस व्रांत, संभ्रांत सम प्लस व्रांत। क्वेश्चन नंबर थ्री, संपूर्ण सम प्लस पूर्ण। इसी माँ को यहाँ पे लिख करके इसको आधा कर देंगे, बीच में लिख करके, अभी ऊपर है तो इसको बीच में लिख करके इसको आधा कर देंगे, हलंत लगा देंगे। सम प्लस सम्मुख, सम प्लस मुख, सम प्लस मुख। संपूर्ति, सम प्लस पूर्ति, सम प्लस पूर्ति। सम्मान, सम प्लस मान, सम प्लस मान। तो बच्चों, पाठ तीन का पहले आप कॉपी में शब्दार्थ लिखेंगे। क्या लिखेंगे? शब्दार्थ। उसके बाद मौखिक उत्तर दीजिए, फिर मौखिक उत्तर लिखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर खा लिखेंगे, उसके बाद क्वेश्चन नंबर गा लिखेंगे, ठीक। फिर अंगा, सॉरी घा, उसके बाद घा, फिर क्वेश्चन नंबर अंगा, उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन आंसर सबसे लास्ट में कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर चार। ओके, तो मैं आज आप लोग को पाठ चार की कविता पढ़ा देती हूँ और इसका अर्थ आप लोग को कल बताऊंगी। पाठ चार, सरिता। पाठ चार का क्या नाम है? सरिता। यह लघु सरिता का बहता जल कितना शीतल कितना निर्मल। हिमगिरि के हिम से निकल निकल यह विमल दूध सा हिम का जल, कर कर निनाद कल कल छल छल, तन का चंचल मन का विह्वल, यह लघु सरिता का बहता जल। ऊंचे शिखरों से उतर उतर गिर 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 की चट्टानों पर कंकड़ कंकड़ पैदल चलकर, दिन भर रजनी भर जीवन भर धोता वसुधा का अंतस्थल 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 अंतस्थल, यह लघु सरिता का बहता जल। हिम के पत्थर वे पिघल पिघल बन गए धरा का वारी विमल, सुख पाता जिससे पथिक विकल्पी पीकर अंजलि भर मृदुजल, नित जल कर भी कितना शीतल यह लघु सरिता का बहता जल। कितना कोमल कितना वत्सल रे जननी का यह अंतस्थल, जिसका यह शीतल करुणा जल बहता रहता युग युग अविरल, गंगा यमुना सरयू निर्मल यह लघु सरिता का बहता जल। यह कहानी सॉरी, यह कविता किसने लिखा है? गोपाल सिंह नेपाली ने। किसने लिखा है? गोपाल सिंह नेपाली ने। इसका कविता से हमें क्या सीख मिलती है? नदियाँ हमारी माँ के समान हैं, हम उन्हें निर्मल रखें। जो हम लोग नदियों में कूड़ा करकट गंदगी फैलाते हैं, उसको हम ना फैलाएँ, उसको हम एकदम निर्मल रखें, साफ़ स्वच्छ रखें। वह हमारी माँ है, उसको हम अपनी माँ के समान समझें और उसको हम स्वच्छ रखें। ठीक है? चलिए इसका शब्दार्थ भी जान लीजिए। शब्दों से दोस्ती। लघु, सॉरी, ये चीज़ें मैं आप लोग को कल बताऊँगी। Thank you.